सो फ्रेंड्स फाइनली हमारे पास आ चुका है redmi का redmi note 13 5g, जिसका सेल कल से स्टार्ट हो चुका है एंड इस डिवाइस को मैंने कल ही परचेस किया है। एंड ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन है जो कि सिर्फ सत्रह हज़ार रुपये में मिल जाता है। सो अगर आपको परचेस करना है तो ऑफलाइन मार्केट से परचेस कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन से अमेजॉन पर इसका सेल भी स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको इंस्टेंटली एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट भी मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों जल्दी से करेंगे इस फोन का Unboxing. तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो प्लास्टिक रैपर है उसको हटा देते हैं। एंड प्लास्टिक रैपर हटाने के बाद आप देख सकते हैं जो इंडियन रिटेल यूनिट बॉक्स है, इस बार आपको redmi की तरफ से रेड कलर के बॉक्स देखने को मिल जाते हैं। एंड बॉक्स के बैक साइड में कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन है, लेकिन स्पेसिफिकेशन बताने से अच्छा जल्दी जल्दी हम इस फोन को करेंगे Unboxing एंड जल्दी जल्दी आपको इसका रिव्यू भी देते हैं। तो चलिए जल्दी से करेंगे Redmi Note 13 5g device को अनबॉक्स एंड देखते हैं कि इस बार आपको Xiaomi की तरफ से क्या कुछ खास यहाँ पे बॉक्स कंटेंट देखने को मिल जाते हैं। सो बॉक्स ओपन करने के बाद सबसे पहला चीज देखने को मिल जाएगा जो कि एक छोटा सा लीड पैकेट है एंड इस लीड पैकेट के अंदर देखने को मिल जाएगा सिम इजेक्टर पिन। उसके बाद देखने को मिल जाएगा यूजर गाइड, मतलब कि कुछ डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके बाद देखने को मिल जाएगा सिलिकॉन मटेरियल का टीपीयू केस कवर, जो कि इस बार आपको ब्लैक कलर का यहाँ पे टीपीयू केस कवर मिल जाता है। एंड इसकी जो क्वालिटी है ना काफी ज्यादा मुझे प्रीमियम लगी है। एंड इसके बाद मिल जाएगा हैंडसेट, जो कि है redmi note 13 5g का हैंडसेट, जो कि स्पेशली प्रिज्म गोल्ड कलर के साथ मिल जाता है। एंड ये जो कलर है ना स्पेशली इंडिया के लिए डिजाइन किया है, सो मैंने इसको परचेस किया है, जो कि पूरा ग्लास बैक डिजाइन के साथ मिल जाता है। वैसे फोन के बारे में हम डिटेल में तो बात करेंगे, लेकिन बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा एक थर्टी थ्री वैट का सुपर फास्ट चार्जिंग का adapter in the box and इसके बाद मिल जाएगा एक डेटा केबल, जो कि USB type C data cable मिल जाती है। सो, बस बॉक्स के अंदर आपको इतने ही बॉक्स कंटेंट देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों एक्चुअल में नजर डालेंगे Redmi Note 13 5g smartphone की तरफ। तो दोस्तों ये है redmi का latest launching smartphone Redmi Note 13 5g, जो कि स्पेशली प्रिज्म गोल्ड कलर के साथ अवेलेबल हो चुका है। एंड ये जो कलर है ना सिर्फ इंडिया के लिए डिजाइन किया है। तो चलिए जल्दी से करेंगे फोन को स्टार्ट एंड देखते हैं कि इस बार आपको क्या कुछ खास इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है। एंड फोन स्टार्ट होते होते इस फोन के कुछ फिजिकल ओवरव्यू के बारे में भी जान लेते हैं। तो इस फोन के राइट साइड के बारे में बात करेंगे तो पावर बटन मिल जाता है, वॉल्यूम रॉकर कीज मिल जाते हैं एंड उसी पावर बटन में फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर का भी फीचर मिल जाता है। लेफ्ट साइड के बारे में बात करेंगे तो सिम कार्ड ट्रे मिल जाता है, जो कि हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे मिल जाता है। इसके बाद बॉटम साइड के बारे में बात करेंगे तो प्राइमरी स्पीकर है, चार्जिंग पोर्ट है, प्राइमरी माइक्रोफोन मिल जाता है। टॉप साइड के बारे में बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक मिल जाता है, I R blaster sensor and secondary noise cancellation का माइक भी मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करेंगे स्मार्टफोन की डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। वैसे इस फोन का जो बैक पैनल है पूरा का पूरा यहाँ पे ग्लास पैनल देखने को मिल जाता है। एंड मेरे पास ये जो वेरिएंट है स्पेशली प्रिज्म गोल्ड का वेरिएंट है, जो कि स्पेशली इंडिया के लिए डिजाइन किया है। वैसे वैसे इसका एक और वेरिएंट मिल जाता है जो कि मैट फिनिशिंग के साथ आ जाता है, जो कि प्लास्टिक बैग के साथ आ जाता है। इसकी जो साइड की फ्रेम है फ्लैट एजेस, मतलब कि बॉक्सी टाइप का डिजाइन मिल जाता है। फिंगरप्रिंट के स्मजेस वगैरह बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे। इसका वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफी सही है, इन हैंड फीलिंग काफी सही है।
इसके वेट के बारे में बात करेंगे तो लगभग दे सकते हैं 174 ग्राम इसका वेट आ जाता है। वैसे आपको इस फोन का डिजाइन कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करेंगे डिस्प्ले के बारे में, जो कि काफी बड़ा हाईलाइट पॉइंट है, क्योंकि दोस्तों इस डिवाइस में 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि 10 बिट कलर्स के साथ आपको एमोलेड पैनल का डिस्प्ले मिल जाता है, जिसमें टू टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल जाता है, 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस वैल्यू मिल जाती है एंड सबसे मेन चीज इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। एंड redmi note 12 से कंपेयर करेंगे तो इस बार आपको redmi note 13 में जो बेजल्स है चीने काफी स्मॉल एंड पतले बेजल्स देखने को मिल जाते हैं, जिसके वजह से स्क्रीन टू बॉडी रेशियो काफी ज्यादा देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले का जो वीविंग एक्सपीरियंस है वो भी यार काफी बढ़िया देखने को मिल जाएगा। एंड इसके बाद दोस्तों रिफ्रेश रेट के बारे में बात करेंगे तो 120 हर्ट्ज का स्मूथ एडेप्टिव रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट मिल जाता है। सो अमेजॉन प्राइम है, नेटफ्लिक्स इसकी जो कंटेंट है फुल एच डी आर में वॉच कर सकते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे जो नेटफ्लिक्स के कंटेंट अभी तक इस डिवाइस में एच डी आर में सपोर्ट नहीं करते हैं। यूट्यूब H D R content support के बारे में बात करेंगे तो टू के वीडियो का सपोर्ट मिल जाता है, मतलब कि फोर्टीन फोर्टी पिक्सल में यूट्यूब के वीडियोस भी वॉच कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है ना काफी ज्यादा जबरदस्त देखने को मिल जाएगी। note 12 से note 13 में डिस्प्ले में काफी मेजर अपग्रेड देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले में देख सकते हैं जो कलर्स है काफी एनहेंस पंची टाइप के बूस्टेड कलर्स देखने को मिल जाते हैं, काफी ज्यादा ब्राइटर डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। सो डिस्प्ले के मामले में मल्टीमीडिया में काफी मेजर अपग्रेड आपको इस डिवाइस में देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करेंगे इस डिवाइस के कैमरा के बारे में, जो कि इंडिया के लिए काफी स्पेशल कैमरा है, क्योंकि 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिल जाता है, जिसमें 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाता है, सैमसंग का सेंसर मिल जाता है। एंड इसके बाद सेल्फी कैमरा के बारे में बात करेंगे तो 16 मेगापिक्सल का ए सुपर सेल्फी कैमरा मिल जाता है। फीचर्स के बारे में बात करेंगे तो डेडिकेटेड यहाँ पे अल्ट्रा एच डी मोड मतलब कि 108 मेगापिक्सल का मोड मिल जाता है, नाइट मोड का फीचर मिल जाता है, डेडिकेटेड फील्ड मोड का भी फीचर मिल जाता है। वीडियोग्राफी के बारे में बात करेंगे तो कहीं भी यहाँ पे 4K video का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। 1080 पिक्सल एट थर्टी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एंड इसके अलावा कोई भी वीडियो स्टेबिलाईजेशन का सपोर्ट भी देखने को नहीं मिलता। एंड इसके बाद दोस्तों कैमरा सैंपल्स के बारे में बात करेंगे तो प्राइस के हिसाब से डिसेंट कैमरा मिल जाता है। स्पेशली दोस्तों सेल्फी कैमरे के जो रिजल्ट है काफी बेटर देखने को मिल जाते हैं। पोर्ट्रेट शॉट में जो एज डिटेक्शन से काफी बेटर आपको शार्पनेस देखने को मिल जाते हैं। Dynamic range portrait shot and जो नॉर्मल शॉट्स है उसमें भी यार काफी बेटर डायनामिक रेंज मिल जाती है। एंड फोटो में जो कलर्स आ जाते हैं काफी एक्यूरेट नेचुरल टोन में फोटो आ जाते हैं, कहीं भी सैचुरेटेड टोन देखने को नहीं मिलेगा। पिक्सलाइजेशन के बारे में बात करें तो काफी बेटर हमको यहाँ पे पिक्सल क्वालिटी मिल जाती है। वैसे लो लाइट कंडीशन में काफी बेटर फोटोज कैप्चर करता है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं बादल छा चुके हैं, पूरा का पूरा बारिश का मौसम है, लेकिन फिर भी देख सकते हैं कितने अच्छे फोटोज कैप्चर किए हैं। सो लो लाइट कंडीशन में भी देख सकते हैं काफी बेटर फोटोग्राफ्स कैप्चर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों वीडियोग्राफी के बारे में बात करेंगे तो 1080 पिक्सल एट थर्टी एफपीएस में वीडियो को रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वैसे वीडियोग्राफी में कोई भी स्टेबिलाईजेशन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन जो वीडियो की क्वालिटी है काफी बेटर टाइप की देखने को मिल जाती है। कितना धुंधला यहाँ पे मौसम हो चुका है, लेकिन फिर भी देख सकते हैं लो लाइट कंडीशन में वीडियो काफी अच्छा यहाँ पे रिकॉर्ड हो चुका है। इसके बाद दोस्तों प्रोसेसर एंड परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे तो इस डिवाइस में मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 का 5G processor मिल जाता है, जो कि 6 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अंतुतु बेंचमार्क स्कोर के बारे में तो इस डिवाइस में लगभग दे सकते हैं साढ़े चार लाख के आसपास इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर निकल के आ जाता है। इसके बाद दोस्तों सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो लगभग दे सकते हैं 92% हमको यहाँ पे पीक परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफी डिसेंट आपको परफॉर्मेंस मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों गेमिंग के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे जो बीजीएमआई गेमिंग का ग्राफिक्स है स्मूथ में अल्ट्रा ग्राफिक्स का सपोर्ट मिल जाता है, मतलब कि कॉन्स्टेंटली यहाँ पे फोर्टी एफपीएस का सपोर्ट मिल जाता है। मैक्स टू मैक्स देख सकते हैं एचडी हाई ग्राफिक्स में गेमिंग कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों गेमिंग के बारे में बात करेंगे तो नॉर्मली यहाँ पे 38 टू 39 में आपको कॉन्स्टेंटली यहाँ पे गेम प्ले मिल जाता है। सो प्राइस के हिसाब से इस डिवाइस में आपको डिसेंट गेमिंग देखने को मिल जाएगी। सो अगर आपको यहाँ पे कैजुअल गेमिंग करना है, मतलब कि बेसिक टाइप की गेमिंग करना है, सो नॉर्मली आप इस डिवाइस में गेमिंग कर सकते हैं। बाकी इसमें जायरोस्कोप ठीक ठाक एक्टिव देखने को मिल जाएगा, कहीं भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। वैसे दोस्तों अगर आप एक प्रो प्लेयर है तो आपके लिए फोन बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये कोई गेमिंग डिवाइसेस नहीं है। सो अगर आप सो अगर आपको बेसिक टाइप की गेमिंग करना है तो नॉर्मल गेम प्ले कर सकते हैं। एंड लॉन्ग लाइफ गेमिंग करने के लिए इस डिवाइस में फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी बैकअप मिल जाता है, वो भी 33 वैट के सुपर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ। वैसे 33 वैट का जो चार्जर है वो भी हमको इन द बॉक्स देखने को मिल जाता है। सॉफ्टवेयर एंड ओएस के बारे में बात करेंगे तो इस डिवाइस में M I U fourteen with Android 13 का अपडेट मिल जाता है, वो भी out of the box. But future में इस डिवाइस में एंड्रॉइड 14 का भी अपडेट देखने को मिल जाएगा एंड फ्यूचर में तीन साल तक सिक्योरिटी पैचेस के भी अपडेट इस डिवाइस में देखने को मिल जाएंगे। एंड इसके बाद सॉफ्टवेयर यूआई एक्सपीरियंस के बारे में बात करेंगे तो जैसे डिवाइस को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद फोन के अंदर काफी सारे ब्लोटवेयर्स देखने को मिल जाएंगे, मतलब कि काफी सारे प्री इंस्टॉल्ड गेम्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको अनइंस्टॉल करना है तो काफी आसानी से सारे के सारे गेम्स को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे एनिमेशंस के बारे में। सो एप्लीकेशंस ओपन करने के बाद डायरेक्टली एप्लीकेशंस ओपन हो जाते हैं, कहीं भी स्मूथ एनिमेशंस वगैरह देखने को नहीं मिलते। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे जो कंट्रोल सेंटर मिल जाता है वो भी हमको यहाँ पे ग्रे टाइप का कंट्रोल सेंटर मिल जाता है। सो अठारह हजार रुपए के फोन में जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वो आपको थोड़ा सा निराश कर सकता है। एंड इसके बाद दोस्तों इस डिवाइस में टू हंड्रेड परसेंट तक मैक्स टू मैक्स वॉल्यूम का सपोर्ट मिल जाता है। तो चलिए साउंड की क्वालिटी भी टेस्ट कर लेते हैं। वैसे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के लिए इस डिवाइस में side mount physical fingerprint scanner का फीचर मिल जाता है एंड फेस अनलॉक का भी फीचर मिल जाता है। एंड दोनों का भी स्पीड देख सकते हैं काफी ज्यादा फास्टर है। टच करते ही फोन अनलॉक हो जाता है एंड फोन के स्क्रीन पर देखते ही पलक झपकते ही फोन अनलॉक हो जाता है। सो, सो दोनों का भी स्पीड मुझे काफी ज्यादा फास्टर देखने को मिला है। एंड इसके बाद दोस्तों रैम एंड स्टोरेज टाइप के बारे में बात करेंगे तो L P D D R four X type का रैम सपोर्ट मिल जाता है and U F S storage two point two का सपोर्ट मिल जाता है।
इसका जो बेस्ट मॉडल है six G B one twenty eight G B का बेस्ट मॉडल है। कनेक्टिविटी के बारे में बात करेंगे तो ऑल फाइव जी बैंड सपोर्ट करते हैं जो कि इंडिया में सपोर्ट करते हैं। इसके बाद डुअल फाइव जी सपोर्ट है, डुअल फोर जी का भी सपोर्ट मिल जाता है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री का सपोर्ट मिल जाता है, वाईफाई कॉलिंग का सपोर्ट है, वाईफाई फाइव का सपोर्ट भी मिल जाता है। एंड इसके अलावा आपको आई पी फिफ्टी फोर का भी रेटिंग सपोर्ट मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, आपको ये फोन सत्रह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे कैसा लगा है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.